हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी। स्वागत करती हूं आपका फिर से नई वीडियो में। आज की क्लास में हम करेंगे बेटा class 12th account chapter number 2 के बहुत ही इंपॉर्टेंट जो हमारे शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, वो कई बार एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछ लिए जाते हैं। पहले तो हम ये सभी शॉर्ट क्वेश्चंस को कवर करेंगे एंड उसके बाद हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे कि जब हम एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं उसके रिगार्डिंग कुछ हमारी एडजस्टमेंट्स होती है, तो उनको हमें क्या क्या एडजस्टमेंट्स करनी है, क्या चीज़ें हमें याद रखनी है, तो वो आपको मैं ज़रूर बताऊँगी एक बार, ठीक है, ताकि आपको वह कॉन्सेप्ट भी याद रहे और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, पूरी वीडियो को देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 1। देखिए क्या लिखा है, what is meant by goodwill. Goodwill क्या होती है। अब देखिए बेटा, पहले क्वेश्चन नंबर 1 देखिए क्या है, what is meant by goodwill, and second question देखिए डिफाइन गुडविल। अब दोनों में पूछा तो यही है कि गुडविल क्या है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बेटा बड़ा ही अंतर है। जब लिखा है what is meant by goodwill, तो आपको इसका मीनिंग लिखना है कि गुडविल क्या होती है, तो इसको आप अपने तरीके से अपने मीनिंग में आप इसको बनाकर लिख सकते हैं। लेकिन जब आपको क्वेश्चन में दे दिया जाए कि डिफाइन गुडविल, जब आपको गुडविल को डिफाइन करना है तो आपको यहाँ पर किसी की एक जो कि किसी भी जो हमारे राइटर होते हैं उनके अकॉर्डिंग आपको लिखना पड़ेगा। किसी भी एक ऑथर की या राइटर की आप डेफिनेशन याद कर लेना। डिफाइन में हमेशा डेफिनेशन ही आपको लिखनी है, यहाँ पर आप मीनिंग मत लिख कर आना, मार्क्स आपके एग्जाम में कट जाएंगे। तो देखिए गुडविल क्या होती है। Goodwill is the value of the reputation of a firm in respect of profit expected in future over and above the normal profits earned by other firms in the same business. यानी कि गुडविल क्या होती है बेटा, एक तरीके की रेपुटेशन होती है कि आपके जो आप प्रॉफिट अर्न करती है, आपको जितना नॉर्मल प्रॉफिट से जितना आपको ज़्यादा अर्न होता है वो ओवर जो हमारा प्रॉफिट होता है वही हमारी क्या होती है, गुडविल होती है, ठीक है। डिफाइन गुडविल। अब यहाँ पर देखिए बेटा लिखा है आपको लॉर्ड एल्डोन के अकॉर्डिंग लिखा है कि goodwill is nothing more than the probability that the old customers will resort to the old place, ठीक है। ये किसके अकॉर्डिंग है, हमारे लॉर्ड एल्डन के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो गुडविल आपको समझ में आ गया, ठीक है। मीनिंग में क्या लिखना है और डेफिनेशन या डिफाइन में आपको क्या लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why is goodwill considered an intangible asset but not a fictitious assets. ठीक है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है कि आपको जो गुडविल को बोल रहे हैं कि इसको आप इंटेंजिबल एसेट तो बोल रहे हो लेकिन फिक्टिशियस एसेट्स क्यों नहीं बोल रहे, ठीक है। तो देखिए goodwill can not be seen and touched but it can be felt, ठीक है, सही बात है। It is invisible, ये देख नहीं सकते हम। Hence it is treated an intangible asset. Intangible assets क्या होती है हमारे कि जिनको हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, लेकिन जिसकी वैल्यू होती है, ठीक है। It is not a fictitious assets because it can be purchased और सोल्ड लाइक अदर एसेट्स। जो फिक्टिशियस एसेट्स होते हैं बेटा उनकी हमारी वैल्यू नहीं होती, उनको हम खरीद बेच नहीं सकते, लेकिन हम गुडविल को क्या कर सकते हैं, खरीद और बेच सकते हैं। इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं कि फिक्टिशियस एसेट्स नहीं होता, ये क्या होता है हमारा इंटेंजिबल एसेट्स होता है।
आगे देखिए, what are super profit. Super profits क्या है? The term super profit means the profit over and above the normal और average profit earn by similar firms. देखिए कई बार आप मान लेते हैं कि हम मान लेते हैं कि हमारा भाई 10% का प्रॉफिट होगा, ठीक है, लेकिन आफ्टर 1 ईयर हमने देखा कि हमारा 10% नहीं, हमारा तो 15% हमारा प्रॉफिट हो गया। तो जो हम सोच कर चलते हैं उससे एक्सेस जो भी हमारा प्रॉफिट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, सुपर प्रॉफिट बोलते हैं। फिर आता है what is meant by average profit. Average profit क्या है? एवरेज प्रॉफिट क्या हो जाएगा? Average profit is the average of the profits of past few years, यानी कि जितने भी जो हमारे फ्यू ईयर्स होते हैं उनका हम प्रॉफिट्स का एवरेज निकाल लेते हैं और उसी को हम क्या बोल देते हैं, एवरेज प्रॉफिट बोल देते हैं, ठीक है। सबसे पहले बेटा ये साइड के क्वेश्चंस कर लेते हैं, साथ साथ फिर हम बाकी के नीचे जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको कवर कर लेंगे। Explain the type of goodwill. Goodwill कितने टाइप्स की होती है बेटा? गुडविल दो टाइप्स की होती है, purchased goodwill and non purchased goodwill, ठीक है। परचेज्ड गुडविल क्या होती है? जब आप किसी भी फर्म या बिजनेस को खरीदते हैं तो उसी का आप क्या करते हैं, उसकी गुडविल भी परचेज करते हैं, ठीक है। लेकिन नॉन परचेज गुडविल क्या होती है, वो सेल्फ क्रिएटेड होती है, ठीक है। यदि आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है, आप धीरे धीरे जैसे जैसे आपको कुछ साल हो जाएंगे बिजनेस करते हुए तो आपकी फर्म की गुडविल बिल्ड होने लगेगी, तो वो हमारी नॉन परचेज गुडविल हो जाती है। तो आप इनको पढ़ लेना, ठीक है, डिटेल में। आगे देखिए, state any three circumstances other than admission of a new partner, retirement of a partner and death of a partner when need for valuation of goodwill of a firm may arise. तो क्या करते हैं हम इनके अंदर change in profit sharing issue among the existing partners, ये हमारा होता है। When the partnership firm is sold out, ठीक है, at the time of amalgamation of two or more firms. अब देखिए बेटा question number 6, state the nature of business affect the value of goodwill of a firm, या फिर list any 4 factors that help in creation of goodwill of partnership firm. तो नेचर ऑफ बिजनेस हो जाएगा हमारा, फेवरेबल लोकेशन ऑफ बिजनेस हो जाएगा, एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट हो जाएगा बेटा इसके अंदर, मार्केट की सिचुएशन हमारे इसके अंदर आ जाएगी, क्वालिटी ऑफ the product, ये सारी चीज़ें हमारे इसके अंदर आ जाएगी। आप वीडियो को पॉज करके आराम से इनके अंदर के कंटेंट को आप पढ़ लेना, ठीक है। मैंने आपको सभी हेडिंग्स बता दी क्या क्या हो सकती है हमारी। नेचर ऑफ बिजनेस हो सकता है, फेवरेबल लोकेशन ऑफ बिजनेस हो सकता है, एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट हो सकता है, मार्केट की सिचुएशन हो सकती है, क्वालिटी ऑफ the हमारा प्रोडक्ट हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए क्या कह रखा है, Suraj and Dilip are partners in a firm dealing in stationery items. The firm is well managed and enjoy the advantage of being cost effective. It buys stationery item at reasonable cost from Dilip's relative who is a manufacturer of stationery items. The firm's sale outlet is situated near a school. As a result, the firm has a steady demand of stationery item and it is earning good profits. The firm is donating 10% of its profits to the nearby school for the education of the students of below poverty line. State any two factors affecting the value of goodwill of the firm. तो लोकेशन इफेक्ट कर रही है बेटा, ठीक है, एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है। ये जो केस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ये आप आजकल आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको पहले जो हमें सिचुएशन गिवन होती है उसको अच्छे से रीड करना है, उसी के अकॉर्डिंग आपको हमारे जो क्वेश्चन में बोला जाए उसका आंसर देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, give the formula of goodwill by capitalization of average profit.
तो ये मैंने कल भी आपको बताया था, capitalised value of the firm minus net assets हमारा ये हो जाएगा इसका फॉर्मूला, ठीक है। आगे देखिए इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है capitalised value of the firm हम कैसे फाइंड करते हैं। आपने फॉर्मूला लिख दिया, उसके बाद आपको capitalised value of the firm बतानी है। इसको हम कैसे निकालेंगे, average profit upon normal rate of return multiply by 100 करके हमारा कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकल जाएगा। फिर हम नेट एसेट्स निकालेंगे, all assets minus outside liability हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। फिर कैपिटलाइज्ड वैल्यू में से हम नेट एसेट्स को माइनस कर देंगे तो हमारी क्या निकल कर आ जाएगी, गुडविल निकल कर आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, give the formula for calculation of goodwill by capitalisation of super profit method. इसके अंदर यहाँ पर क्या आ जाएगा, super profit multiply 100 upon normal rate of return आ जाएगा। सुपर प्रॉफिट का आपको फॉर्मूला पता ही है, हम average profit minus normal profit करके हम क्या निकाल लेते हैं, हम सुपर प्रॉफिट निकाल लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए बेटा, goodwill of a firm is not affected by its quality of product, management, market situation, number of employees. तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, number of employees affect नहीं करता गुडविल को, ठीक है। What is the need for valuation of goodwill? Goodwill को वैल्यूएट करने की जरूरत क्यों है, क्योंकि if a new partner admit होता है तो if there is change in profit sharing ratio among the existing partners, if any partners retires, if any partners dies, ठीक है। अब हम मूव करते हैं हमारा जो आज का मेन टॉपिक है, यानी कि जब हम एवरेज प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं तो उस टाइम हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है। तो बेटा हम वैल्यू ऑफ गुडविल कैसे फाइंड करते हैं एवरेज प्रॉफिट मेथड से, ये मैंने आपको कल की वीडियो में बता दिया था। यदि आपने नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक सकते हैं या फिर आप इन सभी पॉइंट्स को भी रीड आउट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो हमें याद रखने वाली जो इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो सबसे नंबर 1 पॉइंट देखिए, Abnormal loss of a year such as loss from fire, theft, loss on sale of fixed assets etcetera should be added back to the profit of that year. यदि आपका कोई अबनॉर्मल लॉस हो जाता है तो आप उसे उस ईयर के प्रॉफिट में वापस से ऐड कर देंगे। यदि कोई अबनॉर्मल इनकम होती है, ठीक है, तो अबनॉर्मल इनकम को आप उस प्रॉफिट में से क्या कर देंगे बेटा, माइनस कर देंगे। Normal expenses of a year such as insurance premium if not deducted out of profit should be deducted out the profit of that year. यदि आपका कोई नॉर्मल एक्सपेंसेस है तो आप उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। Remuneration of partners of year should be deducted out of the profits of that year. Partners के रेम्यूनरेशन को आपको उसमें से माइनस करना पड़ेगा। Over valuation of closing stock और under valuation of opening stock is deducted from profit, ठीक है। यदि आपने क्लोजिंग स्टॉक को ओवर वैल्यूएट कर लिया है या फिर ओपनिंग स्टॉक को अंडर वैल्यूएट कर लिया है तो उसको भी आप क्या करेंगे, डिडक्ट करेंगे, ठीक है, जितने भी अमाउंट से आपने इसको ओवर वैल्यू या फिर अंडर वैल्यू किया होगा, ठीक है। यदि आपने under valuation of closing stock को अंडर वैल्यू कर दिया है या फिर ओपनिंग स्टॉक को ओवर वैल्यू कर दिया है तो उसको आप वापस से ऐड करेंगे उस ईयर के प्रॉफिट में, ठीक है। यदि कोई नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस या फिर इनकम हो जाती है जो कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आपके फ्यूचर में ये होगा, तो आपको उसको वापस से क्या करना है, एडिट करना है, किस में से, उस ईयर के प्रॉफिट में से, ठीक है। After making the above adjustment the average profit is known as actual average profit और average maintainable profit in future.
<coughs> सॉरी बेटा, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट्स हमारे बड़े ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जब आपके बोर्ड एग्जाम का जब आप भी कोई क्वेश्चन इस टाइप में आ जाता है तो वहाँ पर इनमें से कोई ना कोई एक एडजस्टमेंट आपको देखने को ज़रूर मिलती है, इसलिए आपको इन सभी एडजस्टमेंट के नोट बना लेना है, ठीक है। इन नोट्स को याद कर लेना है, लिख लेना है, ताकि आप एग्जाम में भूलें नहीं। तो सभी नोट्स आप प्रिपेयर कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.